हाय दोस्तों, मैं हूं मयंक और आपका बहुत बहुत स्वागत है इंडिया के top online education platform Gurukul hub पर। और दोस्तों ये है आपकी Gurukul Hub की करंट क्लास। तो आइए शुरू करते हैं हमारी करंट की क्लास क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। फर्स्ट क्वेश्चन पढ़ना स्टार्ट करते हैं कि अपना पहला उपग्रह रावण फर्स्ट किस देश ने लॉन्च किया है। रावण फर्स्ट एक सैटेलाइट है, तो इसने उसके बारे में पूछा है, ठीक है। तो इसके जो हमारे पास ऑप्शन है कि किस देश ने लॉन्च किया है, तो फर्स्ट ऑप्शन है इसका म्यांमार, सेकेंड ऑप्शन है अफगानिस्तान, थर्ड ऑप्शन हमारे पास श्रीलंका ने लॉन्च किया है, या फोर्थ ऑप्शन है नेपाल ने लॉन्च किया है। दोस्तों आपको इनके आंसर पता होंगे तो आप हमारे जल्दी जल्दी कमेंट बॉक्स में अपने आंसर्स कमेंट करेंगे। तो इसका जो दोस्तों सही आंसर है मैं आपको बताता हूँ, वो है श्रीलंका। श्रीलंका ने अपना पहली सैटेलाइट रावण फर्स्ट को लॉन्च किया है, ठीक है। और ये जो श्रीलंका ने लॉन्च की थी, ये की थी इसने अट्ठारह अप्रैल में, ठीक है। अब आते हैं हमारे अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेकंड पे। क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या है कि विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक दो हज़ार उन्नीस कौन से देश शीर्ष स्थान पर रहा है। तो विश्व प्रेस के बारे में पूछा है कि इसका जो इंडेक्स है हमारा फ्रीडम इंडेक्स है, उसके फर्स्ट स्थान पर पहला प्रथम स्थान जो है वो किसने प्राप्त किया है। तो जो ऑप्शन है हमारे पास, ऑप्शन क्या क्या ऑप्शन पढ़ते हैं। फर्स्ट ऑप्शन है हमारे पास नॉर्वे, सेकंड ऑप्शन है हमारे पास डेनमार्क, थर्ड है भारत और फोर्थ है स्विट्ज़रलैंड। तो उसका सही आंसर है नॉर्वे। नॉर्वे हमेशा इन चीज़ों में फर्स्ट स्थान पर ही आता है और इसके बाद जो सेकंड आता है वो फिनलैंड आता है, ठीक है। और जो खु, वो खुशी का सूचकांक जो होता है हमारा, उसमें भी ये फर्स्ट स्थान पर ही आता है और सेकंड में फिनलैंड ही रहता है। ये स्कैंडिनेवियाई देश जो होते हैं हमारे, ये इसी सीरीज़ में चलते हैं हमेशा, और ये टॉप कंट्रीज़ हैं जो इन चीज़ों में हमेशा आगे ही आते हैं। और एक वो होता है कि भ्रष्टाचार जो है, करप्शन फ्रीडम जो है हमारी, वो कौन से देश में होता है, उसमें भी नॉर्वे का स्थान आता है। तो ठीक है, नॉर्वे प्रेस प्रेस का जो स्थान है स्वतंत्रता सूचकांक वाला, उसमें भी नॉर्वे फर्स्ट स्थान पर है। अब भारत की स्थिति देखते हैं तो भारत की स्थिति जो स्थिति है इसमें वो है एक सौ चालीस, ठीक है, भारत एक सौ चालीसवें नंबर पर है। अब आते हैं हमारे थर्ड क्वेश्चन पे। थर्ड क्वेश्चन क्या है कि आ, मैं पढ़ना स्टार्ट करता हूँ। दोस्तों आप इनके आंसर जल्दी जल्दी कमेंट में बॉक्स करेंगे, अपने लिखेंगे। और थर्ड क्वेश्चन पे देखते हैं कि थर्ड क्वेश्चन क्या है कि एकल आपातकालीन हेल्पलाइन नंबर एक सौ बारह, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बिल्कुल पूछा जाएगा हमारे आरआरबी एग्जाम हो या एसएससी एग्जाम हो। तो क्या है थर्ड क्वेश्चन, एकल आपातकालीन हेल्पलाइन नंबर एक सौ बारह में कितने राज्य शामिल हो गए हैं। ऑप्शन पढ़ते हैं। फर्स्ट ऑप्शन है बारह, सेकंड ऑप्शन है पंद्रह, थर्ड ऑप्शन है अट्ठारह और फोर्थ है बीस। तो इसका करेक्ट आंसर है बीस। बीस देश ऐसे हैं जो कि एक सौ बारह हेल्पलाइन नंबर है, उन्होंने इसको अपना लिया है, ठीक है। और जो इसका फर्स्ट जो राज्य था जिसने ये अपनाया गया था वो था हिमाचल प्रदेश, ठीक है। तो आप याद रखेंगे पहला राज्य कौन सा था जिसने हेल्पलाइन नंबर एक सौ बारह को अपनाया, वो है हिमाचल प्रदेश। अब आते हैं हमारे क्वेश्चन नंबर फोर्थ पे। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है कि दो हज़ार बीस जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की मेज़बानी कौन सा देश करेगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बिल्कुल पूछा जाएगा, आप इसको बिल्कुल आराम से याद करेंगे, ध्यान से याद करेंगे। ऑप्शन क्या क्या है, पहला है भारत, दूसरा है श्रीलंका, चौथा तीसरा है जापान और चौथा है हमारा सऊदी अरब। तो इसका जो सही आंसर है वो है सऊदी अरब।
ठीक है, सऊदी अरब जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का जो है मेज़बानी करेगा। और सऊदी अरब की अगर मैं आपसे कैपिटल पूछूँ, कैपिटल क्या है इसकी? रियाद। और यहाँ पे रियाल जो है इसकी करेंसी चलती है। ठीक है, अगले क्वेश्चन पर आते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ पे। यूएसए से किस देश ने अपना पहला उपग्रह लॉन्च किया है? उपग्रह अभी एक पहला क्वेश्चन पे आया था वो श्रीलंका के बारे में था कि श्रीलंका का जो था रावण फर्स्ट उपग्रह था। पूछा है कि क्या किस देश ने यूएसए से किया है। तो इसमें जो आप, आप ऑप्शन देख रहे हैं कि भारत के पास वाले, मैंने अभी आपको पहले भी बताया था कि भारत के पास के दो देश ऐसे हैं जिन्होंने अपनी सैटेलाइट लॉन्च की है। पहला ऑप्शन पढ़ते हैं क्या क्या है। पहला म्यांमार है, दूसरा पाकिस्तान है, तीसरा नेपाल है और चौथा बांग्लादेश है। तो इसका जो सही आंसर है वो है नेपाल। नेपाल भारत के पड़ोसी देश है और नेपाल ने अपना पहली सैटेलाइट लॉन्च की है नासा के द्वारा। और एक रावण फर्स्ट थी जो हमारे क्वेश्चन फर्स्ट में आया था वो थी श्रीलंका की। तो ये दोनों देश इंपॉर्टेंट हो जाते हैं सैटेलाइट को लेके, तो आप इनको बिल्कुल ध्यान से याद करेंगे, पढ़ेंगे। ठीक है, अब आते हैं हमारे अगले क्वेश्चन पे। ठीक है भाई, तो अब सिक्स क्वेश्चन क्या है हमारा कि किस राज्य ने दुर्जनपुर गांव का नाम बदलकर शिवधाम किया है? दुर्जनपुर गांव का नाम बदलकर शिवधाम किया है। ये गांव इंपॉर्टेंट है पॉलिटिकली और सोशली को, सोशलिज्म को लेके, तो इसका क्वेश्चन आपके पास आ सकता है, इसलिए हम इस क्वेश्चन को लेके आए हैं आपके पास। तो इसके जो आंसर है वो कौन से आए स्टेट दे रखे हैं हमारे। गुजरात है पहला स्टेट, दूसरा स्टेट दिया है मध्य प्रदेश, तीसरा दिया है उत्तराखंड और चौथा दिया है उत्तर प्रदेश। इसका करेक्ट आंसर है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में दुर्जनपुर गाँव है, उसका नाम बदलकर शिवधाम कर दिया गया है। आते हैं अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन पे। तो सेवन्थ है कि चार दशक बाद बांस का चावल कहाँ पाया गया? दोस्तों बिल्कुल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बिल्कुल पूछा जाएगा क्योंकि बांस के चावल को लेके काफ़ी ट्रेंड में रहता है ये। तो जो इससे पहले पाया गया था वो 1979 में पाया गया था, तो चार दशक बाद ये फिर निकल के आया है। और पहले इसके आंसर देखते हैं, बाकी बाद में इसके बाद डिस्कशन करेंगे इसके ऊपर। तो पहला आंसर है, ऑप्शन है हमारा कर्नाटक, दूसरा है तमिलनाडु, तीसरा है उड़ीसा और चौथा है केरल। तो बांस का चावल जो पाया गया है वो पाया गया है उड़ीसा राज्य में। और बांस के चावल के बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा कि बांस का जो चावल होता है ये बहुत ही रेयर सिचुएशन होती है जिसमें ये मिलता है। तो बांस के चावल में हमारे प्रोटीन से तो ये रिच होता है, यानी कि प्रोटीन से तो ये भरपूर होता है, लेकिन इसमें फ़ैट बिल्कुल भी नहीं होता। तो ये बहुत अच्छा चावल होता है और बहुत कम ही मिलता है। तो ये बहुत काफ़ी सालों बाद मिला है। तो ये कहाँ मिला है? उड़ीसा में। ठीक है, आप याद रखेंगे, इसको पूछा जाएगा क्वेश्चन। और आते हैं अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर एट पे। क्या है कि किस दिन उत्कल दिवस मनाया जाता है? तो उत्कल दिवस के बारे में पूछा है, सबको पता है उत्कल से उड़ीसा बनता है, तो उत्कल दिवस भी कहते हैं इसको और उड़ीसा दिवस भी कहते हैं। तो किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शन क्या क्या है? पहला ऑप्शन है दो अप्रैल, ठीक है, दूसरा ऑप्शन है हमारे पास एक अप्रैल, तीसरा ऑप्शन है इकतीस मार्च और फोर्थ ऑप्शन है हमारे पास तीस मार्च। इसका करेक्ट आंसर क्या है? एक अप्रैल। एक अप्रैल को हमारे पास क्या मनाया जाता है? उत्कल दिवस, यानी कि उड़ीसा दिवस। और दिवस आपसे पूछे जाएंगे क्योंकि ये जो अभी आपकी करंट चल रही है लगभग छः महीने से छः महीने के अंदर की करंट पूछी जाती है, तो आप याद रखेंगे कि कौन सा दिवस या कौन से राज्य ने कौन सा अपना दिवस मनाया है। और इसके अंदर जितने भी हमारे छः महीने के अंदर जितने भी दिवस आते हैं, चाहे वो पृथ्वी दिवस हो, अभी बाईस अप्रैल को मनाया गया है, तो आप इनको भी याद करके चलेंगे।
अब आते हैं हमारे क्वेश्चन नंबर नाइन्थ पे। अगले क्वेश्चन पे क्या है कि होम एक्सपो इंडिया 2019 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, का आठवां संस्करण कहाँ शुरू हुआ होगा? तो ये होम एक्सपो इंडिया जो है ये एक हमारी इंडस्ट्रियल से लेकर रिलेटेड है। तो जो इंडस्ट्रीज़ हमारी औद्योगिकरण है उसके ही शहर ये ज़्यादा दिए हुए हैं जहाँ पे सबसे ज़्यादा औद्योगिकरण वाले नगरीकृत राज्य ये हैं। पहला ऑप्शन है गुरुग्राम, दूसरा ऑप्शन है ग्रेटर नोएडा, थर्ड ऑप्शन है लखनऊ और फोर्थ ऑप्शन है हैदराबाद। तो इसका करेक्ट आंसर है ग्रेटर नोएडा। ग्रेटर नोएडा इंडस्ट्रीज़ की नज़र से सबसे ऊपर उठता जा रहा है और होम एक्सपो इंडिया 2019 ये इंडस्ट्री से रिलेटेड है, तो इसका आठवां संस्करण कहाँ होगा? ग्रेटर नोएडा में, ठीक है। अब आते हैं लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेंथ पे। तो क्या है कि टाइटन, टाइटन से आप समझ गए होंगे सैटर्न, सीधी सीधी बात है, आप ऑप्शन भी नहीं देखेंगे तो आप समझ जाएंगे, क्योंकि बहुत से क्वेश्चन ऐसे होते हैं आपको ऑप्शन देखने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती और पढ़नी भी नहीं चाहिए। तो अब देखते हैं इसके ऑप्शन क्या क्या है। पहला क्वेश्चन पढ़ते हैं कि टाइटन सौ मीटर मीथेन की गहरी झीलें किस ग्रह के चंद्रमा में है? तो ये क्या है? पहला ऑप्शन शनि, बृहस्पति, मंगल और चौथा है बुध। तो इसका सही आंसर है शनि है। तो मीथेन की शनि में अभी सैटेलाइट के माध्यम से ही हमें पता पड़ा है कि सौ मीटर की मीथेन की गहरी झीलें वहाँ पे देखी गई हैं शनि पे। और शनि मैंने आपको एक वीडियो डाली हुई है, शनि कौन से उसमें आता है? हमारे बाह्य ग्रह के अंदर आता है, जो कि एक बाह्य ग्रह कौन से होते हैं? जो गैस के गोले होते हैं, गैस टाइप में होते हैं, ठीक है, ये सॉलिड नहीं होते। तो आप वो वीडियो देखेंगे और आपको शनि के बारे में भी इसकी डिटेल्स पता पड़ेंगी कि इसकी सैटेलाइट कौन कौन सी है, कौन सी मैन सैटेलाइट है और बाकी जितने भी हमारे प्लैनेट है उनके बारे में पता पड़ेगा। तो दोस्तों थैंक यू, ये थी आज की हमारी करंट अफेयर। मिलते हैं कल नई करंट नए दिन के साथ। धन्यवाद।